पहले मुझे लगा कि RCB लीग क्रिकेट का पाकिस्तान है, फिर मुझे याद आया कि पाकिस्तान टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भी जीता है और ओडीआई वर्ल्ड कप भी जीता है फिलहाल। <clears throat> और RCB तो हर बार वही, जैसे पाकिस्तान के लिए बोलते हैं ना, कुदरत का निज़ाम और इस तरीके से हम पहुंचेंगे फाइनल में, कुदरत का निज़ाम इस तरीके से पहुंचेंगे फाइनल में।
जी।
RCB का वही सीन चलता है लीग क्रिकेट में कि कैलकुलेशन में यहाँ आएगा इस साल का अपना नाम दे, इस साल का अपना नाम दे, फिर लीग स्टेज का बीच स्टेज आता है और बीच स्टेज के साथ ये लगभग बाहर वाले स्टेज पे पहुंच जाते हैं और जब लीग स्टेज का आखिरी स्टेज आता है तो फिर ये हिसाब लगाने बैठ जाते हैं। कहानी फिलहाल फिर वही इतनी सी कि इतने से मार्जिन से RCB एक रन यार, आखिरी ओवर छह बॉल सत्रह रन सोलह बन जाते हैं, एक रह जाता है और RCB हार जाती है। मैं हूं असद, मेरे साथ है फारूक। फारूक, कहानी फिर वही है, ऐसा लगता है कि सीजन बदलता है, सब कुछ बदलता है, RCB नहीं बदलती।
फिर वही कहानी। RCB मतलब वही कैलकुलेटर वाली बात कि RCB के फैंस अपने पास सब कुछ रखते हैं, साथ में कैलकुलेटर भी रखते हैं, क्योंकि लास्ट में उसकी जरूरत पड़ जाती है। और एक बार फिर से हाँ ठीक है, ऐसा करते हैं।
RCB में सी स्टैंड्स फॉर कैलकुलेटर रख दो मेरे हिसाब से तो।
RCB में वो जो सी है वो कैलकुलेटर है, क्योंकि हर बार RCB लीग जो चल रही होती है, सात मैच की हो, आठ मैच की हो या चौदह मैच की हो, आईपीएल हो, WPL हो, सोलह भी खेल चुके हैं, तो कुछ भी हो, लास्ट में आप उस पॉइंट पर आ जाते हो जहां पर RCB Qualify तभी करेगा।
हाँ, सोलह भी खेल चुके हैं।
अच्छा एक चीज और है, चुपचाप से नहीं हटते।
हाँ,
ऐसा नहीं कि RCB एकदम बाहर हो गई, जैसे दिल्ली एकदम बाहर हो जाती है आईपीएल में, WPL में नहीं, एकदम बाहर हो जाती है वो कि हाँ जी ठीक है हम चले गए बाहर।
अरे यार
RCB का क्या है कि वो एकदम बाहर नहीं होती, वो अपने फैंस को कहती है तुम उम्मीद रखो, हम तुम्हें कैलकुलेटर खरीदवा के मानेंगे, हाँ, और लास्ट में जाकर के तोड़ेंगे।
उम्मीद तोड़ेंगे तुम्हारी।
और इस बार फिर आधे इंच से बस वो रन आउट हो गई, एक बॉल पे दो रन चाहिए था। ऋचा घोष ने जबरदस्त पारी खेली, हारे हुए मैच में जान डाल दी, लेकिन वो जान इतनी नहीं डाल पाई कि जिंदा कर पाए मैच को।
बस ये था कि मंजिल तो मिली।
आज की जीत से रिजल्ट चेंज हो जाता,
हाँ, बहुत इक्वेशन चेंज हो जाती।
बहुत इक्वेशन चेंज हो जाती। और कल जो दिल्ली हारा था परसों, वहां से इक्वेशन चेंज हो जाती, मतलब दिल्ली अगर जीत जाती वहां भी, और बहुत बहुत माइन्यूट सा है, वहां भी एक रन से, यहां भी एक रन से, बहुत माइन्यूट सा है,
हाँ बिल्कुल, मतलब बहुत चीजें हो सकती है फिर तो। बट DC Qualify कर गए हैं। हाँ उफ, ये एक रन बहुत चुभने वाला है। मतलब मैं अक्सर सुनता हूँ कि वो आईएएस ऑफिसर्स जो नहीं बन पाते, जो एक नंबर से रह, रह जाते हैं, वो ज़्यादा दुखी होते हैं रादर देन वो कि जो लंबे मार्जिन से हारते हैं।
लंबे मार्जिन से। जी हाँ
आज के मैच की बात करें तो मैच शानदार रहा। जेमिमा रॉड्रिग्स, एलिस कैप्सी अच्छे टच में नजर आए। अच्छे एलिस कैप्सी का पचासा चूक गया। जेमिमा रॉड्रिग्स ने बैक टू बैक अच्छी पारी खेली और बताया कि वो क्या है।
जी हाँ,
अक्सर हम बात कर रहे थे कुछ वक्त पहले ही, जो इससे पिछला वाला मैच था, कि यार जेमिमा रॉड्रिग्स का बल्ला नहीं चल रहा है।
बल्ला नहीं चल रहा है, जरूरत वाले मैचेस में चल गया, पिछले मैच में भी जरूरत थी, इसमें भी जरूरत थी, दोनों जरूरत के मैचेस में उनका बल्ला चल गया।
पिछले मैच में भी चला, इस मैच में भी चला। हाँ खैर बिल्कुल बिल्कुल, जब जरूरत थी
और RCB शुरुआत बहुत दमदार हुई, लगा दो में दो जीत गए हैं, लगा कि यार इस बार तो कुछ अलग होने वाला है, फिर उसके बाद हाँ फिर हार के फिर जीते, लगा कि नहीं यार RCB can do something.
फिर हार के फिर जीते।
आज इतने रन खाने के बाद और अच्छी शुरुआत ना मिलने के बाद ऋचा घोष ने फिर से उम्मीद जताई कि नहीं यार हो सकता है, पॉसिबल है, लेकिन लास्ट ओवर में लास्ट बॉल पर रह गया बस।
हाँ। फिर वही कहानी खैर दोहराती है।
मेग लैनिंग और शेफाली वर्मा ने शुरुआत की थी, एक बार फिर से अच्छी पार्टनरशिप दोनों की, पिछले मैच में भी अच्छी आई थी, दोनों की अच्छी ट्विनिंग है, एक अटैकिंग है शेफाली वर्मा, मेग लैनिंग पारी संभाल के खेलती हैं और वही आज हमें देखने को मिला। छब्बीस में उनतीस मेग लैनिंग ने खेले, अट्ठारह में तेईस शेफाली वर्मा ने खेले, एक छक्का भी उन्होंने जड़ दिया।
शेफाली वर्मा
टोटल बनाए एक सौ इक्यासी रन। इसमें बॉलिंग श्रेयांक पाटिल आखिरी दो ओवर डाले थे, बीसवां और अठारहवां, क्या कमाल की बॉलिंग की यार। आप सोचिए चार ओवर छब्बीस रन चार विकेट, साढ़े छह की इकोनॉमी से चार विकेट, जहां पर एक सौ इक्यासी बने हैं।
बताइए, जहां पर 181 आए हैं।
तो यहाँ पे मतलब आपने सोलह ओवर में रन मारे हैं, करीब डेढ़ सौ से ज्यादा।
जी हाँ बिल्कुल,
तो वो कहानी रही, लेकिन जब चेज करने उतरी RCB तो दोस्त कहानी इतनी अच्छी रही नहीं, क्योंकि पहला विकेट नौ रन पे गिर गया।
शुरुआत अच्छी नहीं मिल पाई।
उसके बाद एलिसा पेरी और मॉलिनिक्स की पार्टनरशिप आती अस्सी रन की, ये पार्टनरशिप गेम चेंज।
एलिसा पेरी आज अच्छे टच में थी, 50 नहीं कर पाई अपना, और मंदाना भी कह रही थी कि वो रन आउट थोड़ा सा हमें वहां से खल गया क्योंकि वो अच्छे टच में दिख रही थी।
हाँ बिल्कुल,
पिछले मैच में कांच थोड़ा था, इस मैच में लग रहा था कि भाई कुछ तो बवाल करेंगी, करने की कोशिश भी पूरी करी लेकिन उस मार्जिन तक नहीं पहुंच पाई।
इस बार दिल तोड़ने वाली थी
49 पर रन आउट हो गई वो, और उसके बाद आज 2-3 रन आउट हुए, Richa Ghosh रन आउट हुए।
बिल्कुल। अब RCB की तरफ से आप ये कह सकते हो कि रन आउट ने मैच हरवाया।
हाँ रन आउट नहीं एक्चुअली मरवाया, वो हल्के से माइन्यूट से रन आउट की वजह से, क्योंकि एक बस एक रन की बात थी सारी,
अगर वो इतना सा और क्रॉस हो जाता, वो धोनी वाला मुझे, लेकिन वो यार सेमीफाइनल था, वो वो रहने देते हैं, वो दिल तोड़ देता है।
छोड़ देते हैं वो, वो तो बहुत ही दिल तोड़ने वाला है।
<laughs> खैर हाँ, उसके बाद ऋचा घोष एक बेजान से मैच में जान डाली, पचासा जरूर जड़ा, लेकिन कई बार रह जाते हैं। उनतीस बॉल इक्यावन रन, रन आउट वो, और मैच हार गए। जॉर्ज वैरम ने भी छह बॉल में बारह रन की पारी खेली। श्रेयांक पाटिल इस बार नॉन स्ट्राइकर एंड पे थी और वहीं पे खड़ी रह गई। आ, उन्होंने अपनी तरफ से कर दिया था, जैसे बॉलर था आपको बॉलर के साथ भाग पड़ो, वो भाग ली थी, लेकिन ज़रूरत पड़ी नहीं क्योंकि दिक्कत और कहीं आ गई।
हम्म,
एलिस कैप्सी ने अड़तालीस रन मारे, बॉलिंग में भी एक ओवर में पांच रन दिए, लेकिन कहानी RCB के फेवर में नहीं थी। पूरा मैच डिपेंड है अब कल के ओवर में। फर्क क्या लगता है RCB हार, RCB हार से भी नहीं,
पता नहीं, <laughs> you just don't know, क्योंकि ऐसे केसेस में RCB के लिए भला नहीं होता है। मतलब ये हमने अक्सर देखा है, कैल इतिहास यही बताता है कि जब जब कैलकुलेशन निकले हैं तब RCB वालों के कैलकुलेटर्स जो हैं उनके सेल निकल गए हैं उसके साथ साथ, और उन्होंने काम करना बंद कर दिया है क्योंकि वो उनके फेवर में रिजल्ट नहीं ला पाया है।
इतिहास तो गवाह नहीं दे रहा है।
एक बार फिर से RCB उसी मोड़ पर है जहां उसे भी जीतना है और एक और टीम को जीतना है, उसको वहां पहुंचना है, इसको यहां पहुंचना है। You just don't know कि क्या होने वाला, बट कल के मैच से अच्छी बात यह होगी कि RCB को क्लैरिटी मिल जाएगी कि भाई हम आगे जा रहे हैं या नहीं जा रहे हैं।
क्लियर हो जाएगा, बिल्कुल क्लियर हो जाएगा
अगर कल गुजरात जीत जाती है तो RCB को पता चल जाएगा कितने रन से जीतती है, वो भी पता चल जाएगा।
कितने रन से जीतना है,
और अगर कल गुजरात हार जाती है फिर तो आपको पता चल जाएगा कि जी जीतना है।
तो फिर आपको पता है जीतना है।
और अगर न, अगर हार भी जाते हैं तो बहुत करीब जाके हारना है ताकि अपना जो पॉइंटर ना वो खराब ना हो, नेट रन रेट खराब ना हो।
एम आई के सामने मैच है, नेट रन रेट खराब ना करें आप अपना।
तो खैर देखते हैं कल के मैच से सब कुछ डिपेंडेंट होगा, RCB कहां तक कितना आगे तक और यहां से बढ़ के जाएगी। आज अगर जीत जाते तो बहुत आसान हो जाता, लेकिन अब अगला मुकाबला एमआई के सामने है। बहुत बड़ी टीम, हरमनप्रीत कौर से इंजरी से बस अभी जरा सा चूकी है, बहुत कॉन्फिडेंट होगी पूरी टीम, बहुत कॉन्फिडेंट होगी, डिफेंडिंग चैंपियन है।
हरमनप्रीत कौर,
चलिए देखते हैं कि आगे WPL किस तरह से अनफोल्ड होता है और क्या-क्या हमारे सामने एक क्लोज मैचेस और भी आने वाले हैं या नहीं आने वाले हैं, और स्मृति मंधाना के पास क्या ट्रॉफी हाथ में उठाने का जो मौका है उससे वो पास जाती हैं या दूर जाती हैं। खैर, आपको क्या लगता है?
कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद है।
गलत गलत मुझे कंप्लीट करने दे एकदम। खैर, आपको क्या लगता है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब कर जाए।